दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप estimation सीखना चाहते हो, रेट एनालिसिस बोलो या बिल्डिंग की लाइन में जाना चाहते हो तो वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। काफ़ी कमेंट्स थे कि सर जो ब्रिक वर्क किया जाता है, जुड़ाई की जाती है, उसका estimation कैसे किया जाता है, मतलब लेबर रेट हमें क्या पड़ेगा। कोई एक घर है या कोई कंस्ट्रक्शन हुई, एक दीवार है, चलो एग्जांपल लेते हैं हम, कोई दीवार है तो उसको बनाने में लेबर का खर्चा कितना पड़ता है, कैसे निकालेंगे। अगर लमसम निकालें हम एक दीवार को बनाने में खर्चा या रूम को बनाने में खर्चा। फिर प्लास्टर की बात करते हैं, प्लास्टर को मेजरमेंट कैसे की जाती है, अगर किसी contractor का बिल आपको बनाना है तो उसकी मेजरमेंट कैसे ली जाएगी, लेबर का पर स्क्वायर फीट क्या खर्चा पड़ेगा, मटेरियल के साथ क्या पड़ेगा। तो कंप्लीट चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एक, एक क्लास है आपके लिए, तुम लगा लो estimation की, तो कंप्लीट वीडियो देखो, थोड़ा टाइम आपका लूँगा लेकिन काफ़ी चीज़ें सीख के जाने वाले हूँ। उससे पहले एक काम कर लो, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वो लाल बटन जो दिख रहा है उसको दबा दो, बेल आइकन दबा दो, प्रैक्टिकल नॉलेज सब कुछ चीज़ें आपको civil site visit चैनल पे मिल जाएंगी। सबसे पहले मैं बता दूं, जो मैं एग्जांपल लेने वाला हूं प्लास्टर के लिए, जैसे सामने आप एक वॉल देख रहे हो जिसका प्लास्टर अभी हो रहा है, इसी की एग्जांपल लूंगा। पाँच मीटर ये लंबी है, तीन मीटर इसकी हाइट है, इसकी एग्जांपल हम लेंगे किसके लिए, प्लास्टर का estimation करने के लिए। और ब्रिक वर्क के लिए हम चार मीटर लंबी दीवार लेंगे, तीन मीटर हाइट में। चलो अभी आपको थियोरेटिकल पार्ट ही समझाता हूँ इसका। तो ब्रिक वर्क और प्लास्टर का रेट एनालिसिस हम करने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें एग्जांपल ले ली मैंने, चार मीटर हमारी लंबी दीवार है, तीन मीटर उसकी हाइट है और एक बीच में विंडो लगी है। इसकी डिडक्शन का भी मैं समझा देता हूँ, प्रोसीजर क्या होता है। देखो सबसे पहले किसी भी चीज़ की आप ब्रिक वर्क की हम पकड़ के चलते हैं। ब्रिक वर्क की जो मेजरमेंट की जाती है वो स्क्वायर फीट में भी आती है आपकी, एम क्यूब में भी आती है, क्यूबिक फीट यानी क्यूबिक मीटर में। तो उसके लिए क्या करते हैं, टेप को आपको क्या करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक टेप, जहाँ जितनी लंबी आपकी दीवार होगी उसको पहले ये टेपिंग की, फिर हाइट में उसकी टेपिंग की, फिर आपने देखनी है मोटाई कितनी है। मैं इसको मीटर एम एम में लेके चलता हूँ, इसको आगे जो स्क्वायर फीट में समझते हैं फीट वाले, तो आगे मैं फीट में कन्वर्ट कर लूंगा, ठीक है। तो मोस्टली आजकल ड्राइंग आपकी मीटर में रहती है। तो चार मीटर लंबी, तीन मीटर हाइट, दो सौ तीस एम एम वो चौड़ी है दीवार है, और जो खिड़की है वो छह सौ एम एम ऐसे है, नौ सौ एम एम हाइट है उसकी। ये क्लियर हो गया। फिर अभी हम चलते हैं चार मीटर, इसको निकालने का सबसे पहला स्टेप क्या रहता है, चार मीटर ये हमारी आगे लंबी, फिर हाइट आगे उसकी तीन मीटर, और ये आगे दो सौ तीस एम एम हमारी मोटाई। तो क्लियर यहाँ तक। तो ये एम एम में थी तो इसको हम आ, मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या लग जाएगा, पॉइंट टू थ्री जीरो, फिर वो मीटर में कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब उसको थाउजेंड से कर लिया। फिर हमारे तीनों को मल्टीप्लाई कर देना है, तीनों को मल्टीप्लाई कर दिया, two point seven six M cube हमारा आ गया। यहां तक क्लियर हो गया कि हम इसका क्वांटिटी निकाल ली इसकी। फिर अभी डिडक्शन करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ खिड़की में तो हमारी ब्रिक वर्क नहीं हो रही है, तो इसको निकालना है, तो हम यहाँ से इसको यहाँ लिख देते हैं। फिर इसका वॉल्यूम हमें निकालना होता है, तो इसका वॉल्यूम कैसे निकलेगा, वो निकलेगा पॉइंट छः सौ पॉइंट नौ सौ और पॉइंट दो सौ तीस, ठीक है। चौड़ाई 600 है, 900 हाइट है और 230 की होगी क्योंकि दीवार 230 की है, तो उतना ही छोड़ना पड़ेगा हमें उसके लिए गैप। क्लियर। इन तीनों को मल्टीप्लाई किया, वो आ गया हमारा पॉइंट वन टू फोर। तो टू सेवन पॉइंट सिक्स टोटल का आया था, इसमें से खिड़की माइनस कर ली तो हमारा आया two point six three six. Calculation पे ध्यान नहीं दो ना, जो प्रोसेस है प्रोसीजर है उस पर देखना, two point six three six आ गया, ठीक है। अभी लेबर कॉस्ट निकालते हैं कि इसको अगर हमें एम क्यूब में निकालना है तो हमें लेबर कॉस्ट कितनी बढ़ेगी। तो एक एम क्यूब के लिए क्या होता है, थंब रूल है, एक मिस्त्री दो हेल्पर चाहिए होते हैं। मिस्त्री इस समय कितना आठ सौ रुपया ले, ले रहे हैं और साढ़े चार सौ साढ़े चार सौ आपके हेल्पर ले जाते हैं इस समय। ये कम बता रहा हूँ, कई जगह ज्यादा भी है इससे। तो ये सत्रह सौ रुपया आपका लगा लो। और एक मिस्त्री दो हेल्पर एक दिन में आठ घंटे की शिफ्ट में आठ आवर में कितना करते हैं, एक एम क्यूब ब्रिक वर्क कर देते हैं। तो हमारा टोटल हो रहा है two point six three six M cube हमारा हो रहा है। तो सत्रह सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल गया चार हजार चार सौ इक्यासी रुपया अगर हम लेबर कॉस्ट इस समय ब्रिक वर्क को करने में लग जाती है हमारी, क्या चार हजार चार सौ इक्यासी, ये आ गया एम क्यूब में अगर निकालना। फिर इसमें मटेरियल कॉस्ट अगर आ, मटेरियल का कितना खर्चा निकालना हो, कैसे निकालते हैं ब्रिक वर्क का ही, ये प्रोसेस समझा रहा हूँ मैं, किसी दीवार की या रेट एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ, प्रोसेस समझा रहा हूँ, एस्टिमेट कर रहा हूँ। रेट आगे पीछे हो सकते हैं, रेट अपने से डाल लेना आप। तो मटेरियल हमारा कितना two point six three M cube आया था और एक एम क्यूब ब्रिक वर्क करने के लिए हमें अप्रोक्स उनचास सौ रुपया लग जाता है मटेरियल, मतलब लेबर कॉस्ट नहीं है इसमें, मटेरियल का, ब्रिक का आ गई, सीमेंट आ गया, सैंड आ गई, तो उनचास सौ रुपया। तो two point six three M cube था हमारा, तो उनचास सौ से मल्टीप्लाई किया, तेरह हजार सात सौ सात रुपया हमारा किसमें मटेरियल में खर्चा लग गया। दोनों को टोटल करना हो अगर हमें, दोनों को टोटल कर लेते हैं, दोनों को तेरह हजार सात सौ सात प्लस चार हजार चार सौ इक्यासी, दोनों को करेंगे तो हमें मटेरियल प्लस लेबर कॉस्ट का खर्चा मिल जाएगा कि इतनी एम क्यूब की हमारी दीवार थी तो वो उसको करने में इतना आ गया, ये आ गया एम क्यूब में। फिर कई जगह क्या किया जाता है, स्क्वायर मीटर में या स्क्वायर फीट में किया जाता है, वो भी मैं समझा देता हूँ आपको। तो उसको लिए क्या करना है, आपको टेप मारनी है लंबाई में और हाइट में, इसमें दो ही काम करने हैं। लंबाई में चार मीटर था हमारा और हाइट तीन मीटर थी, तो वो आ गया हमारा बारह स्क्वायर मीटर, बारह स्क्वायर मीटर मिल गया। लेकिन यहाँ विंडो भी थी, इसकी डिडक्शन हमें करनी है, तो इसको करना है पॉइंट छह सौ एम एम में है, मीटर में कन्वर्ट कर लो, पॉइंट छह सौ मल्टीप्लाई बाय पॉइंट नाइन नौ सौ, पॉइंट छह सौ मल्टीप्लाई बाय पॉइंट नौ सौ, इसको जब हम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव फोर, ठीक है। टोटल बारह आया था, उसमें से डिडक्शन कर ली हमने, निकाल दिया।
बारह माइनस ये कर दिया तो आ गया ग्यारह पॉइंट छियालीस एम स्क्वेयर, ठीक है, मीटर स्क्वायर आ गया। इसको आगे देखते हैं, मीटर स्क्वायर आ गया। अभी हमें कन्वर्ट करना है इसको स्क्वायर, स्क्वायर फीट में, क्योंकि मोस्टली स्क्वायर फीट में आपको रेट देखने को मिलेगा। मैं रेट आगे बताने वाला हूँ। तो उसको स्क्वायर फीट में करने के लिए हम 10.76 से मल्टीप्लाई करते हैं। जो आपका मीटर स्क्वायर होगा ना, उसको कन्वर्ट अगर आपको करना होगा तो 10.76 से मल्टीप्लाई कर देना। तो ग्यारह पॉइंट छियालीस इंटू टेन पॉइंट सेवन सिक्स किया तो एक सौ तेईस पॉइंट तीन स्क्वायर फीट हमारा क्या आ गया, एरिया आ गया। जब एरिया हमें मिल गया तो रेट जो होता है, चार इंच की दीवार करनी है तो अठारह से अठारह से बीस रुपया स्क्वायर फीट है, छह इंच की दीवार करनी है तेईस से छब्बीस रुपये पर स्क्वायर फीट है, नौ इंच की दीवार करनी है छब्बीस से पैंतीस रुपये पर स्क्वायर फीट है। ये अलग अलग एरिया के होते हैं, आप इसको पकड़ के चलिए, इतना ही आपके एरिया में होगा, एक दो रुपये आगे पीछे रहेगा। तो हमारा आया था, कितना आया था, हमारा आया था एक सौ तेईस रुपया, एक सौ तेईस स्क्वायर फीट। तो अभी हमें रेट डालना है, लेबर खर्चा कितना बढ़ेगा, एक सौ तेईस हमारी नौ इंच की दीवार थी, दो सौ तीस एम एम पकड़ के चलो, नौ इंच की दीवार थी हमारी, उसका रेट होता है छब्बीस से पैंतीस रुपये, लोकेशन के हिसाब से चेंज होता है, तो हम पैंतीस हाईएस्ट रेट पकड़ लेते हैं। तो एक सौ तेईस पॉइंट तेईस इंटू पैंतीस करेंगे तो हमें मिल जाएगा चार हजार तीन सौ पंद्रह हमारा, हमारा लेबर कॉस्ट आएगा किसमें, उस दीवार को बनाने में। यहाँ तक क्लियर हो गया। यही होता है प्रोसेस। अगर आपको ब्रिक वर्क का लेबर कॉन्ट्रैक्ट मतलब कॉन्ट्रैक्टर का जिसको बिल बनाना पड़ता है तो यही प्रोसीजर रहता है, कुछ ज्यादा टेक्नोलॉजी उसमें नहीं लगती। अभी आगे बढ़ते हैं। हमारी एक प्लास्टर की, जैसे मैंने बात की थी कि मैं प्लास्टर का भी आपको बताऊंगा, तो हमारी दीवार है एक पांच मीटर लंबी है, हाइट मीटर, हाइट उसकी तीन मीटर है। तो इसको सबसे पहले क्या करना है, टेप आपने मारनी है, जितनी लंबी आपकी दीवार होगी उतनी लंबी टेप आपको करनी है। तो हमारी पांच मीटर आई, हाइट तीन मीटर आई, तो इसको क्या करना है, फाइव इंटू थ्री पहले मल्टीप्लाई किया तो हमें मिल गया कि पंद्रह स्क्वायर मीटर हमारी जो दीवार है उसको प्लास्टर करना है। अभी जो लेबर रेट इस समय चल रहा है कि इसका प्लास्टर करने का, अगर स्क्वायर मीटर में हम देखें पंद्रह इंटू पंचासी, एक सौ पंचासी से दो सौ तीस तक रेट इस समय लेते हैं प्लास्टर करने का। तो पंद्रह इंटू एक सौ पचासी किया तो दो हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपये हमारे इसको दीवार करने के लेबर कॉस्ट लग जाएगी। अगर स्क्वायर फीट में, मोस्टली स्क्वायर फीट में रहता है, तो स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करने के लिए मैंने क्या बताया था, पंद्रह को आपको जो स्क्वायर मीटर में कन्वर्ट करना है उसको टेन पॉइंट सेवन सिक्स से मल्टीप्लाई कर देना है। तो fifteen into ten point seven six किया तो हमें मिल गया एक सौ इकसठ पॉइंट चार स्क्वायर फीट हमारा एरिया हुआ। तो जो मार्केट रेट इस समय चल रहा है प्लास्टर करने का, वो आपका बारह रुपये से पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट होता है। तो एक सौ इकसठ पॉइंट चार था, इंटू एक सौ इकसठ पॉइंट पंद्रह किया हमें, तो हमें मिल गया कि दो हज़ार चार सौ इक्कीस रुपये हमारा लेबर कॉस्ट आएगा इसको इसको प्लास्टर करने में। अब कई क्वेश्चन हो गए, दोनों रेट में थोड़ा बहुत अंतर है। तो देखो रेट आगे पीछे होते हैं, एक सौ अस्सी कई जगह एक सौ अस्सी लिया जाएगा और यहाँ एक बारह भी हो सकता है, तेरह चौदह भी, वो रेट अपने से ऐड करने में प्रोसीजर आपको बताते जा रहा हूँ।
फिर विद मटेरियल अगर आपको किसी को देना है कि विद मटेरियल कितना खर्चा पड़ेगा, तो विद मटेरियल इस समय नब्बे रुपये लेते हैं, नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट है, तो एक सौ इकसठ पॉइंट चार इंटू नब्बे रुपये, क्योंकि नब्बे रुपये रेट है, कई जगह पंचासी है, कभी नब्बे है, तो एक सौ इकसठ इंटू चार इंटू नब्बे करेंगे चौदह हज़ार पाँच सौ छब्बीस रुपये हमारा विद मटेरियल खर्चा बनेगा। तो ये प्रोसीजर होता है, कुछ ज़्यादा नहीं है। कॉन्ट्रैक्टर के बिल जब बनाए जाते हैं तो इसी प्रोसीजर बनाए जाते हैं। आई होप आपको समझ आ गया होगा। जो पोर्शन नहीं समझ आया है, जहाँ जिसको डाउट है तो कमेंट जरूर करना, वीडियो पॉज करके देख लीजिए एक बार, दोबारा प्रोसीजर लिखोगे तो आप अच्छे से समझ जाओगे। Thank you guys.